पहले तो मोदी जी कहता था जहां जुगी मही मकान, तो जब ऐसे देने के वादे हुए हैं, तो फिर हमारे क्यों तोड़ेगे। नमस्कार, नियूसक्लिम के आपको स्वागत है, अभी हम मौझूद हैं, देश के राजधानी दिली के पूरवी इलाके, कस्तूर्वा नगर बे, जहां पर एक पर फिर से सरकारी बुल्डोजर ने आम लोगों के आशियानों को उजार दिया है, और ये लोग बेघर हो चुके ये सिर्फ एक पहला मौका नहीं, जब राजधानी या देश के अन्न इलाकों में इस तरह की घटना ही हो रही है, पिछले कुछ सम्में हमने देखा है किस तरह से सिर्फ दिली राजधानी के अंदर लाखो लोगों को बेघर करके, ना सिर्फ उनका अस्याने चीड़े गए बलकि रोजगार पर भी एक बड़ा हमला हुआ है, तुगलकाबाद से लेके कस्तुर्वा नगरता, एक ही कहानी है, लोग के कई दसकों से बने मकानों को सरकारे जमी दोज कर रही है, यहां पर रहे लोग कुछ सालों से नहीं, बलकि यह लोग आजादी के बाद से ही, पाक और इसमें डीडिये और सरकार की चालाकी देख समझेए, आज कोर्ट में इनकी सुनवाई होनी थी, कोर्ट के सुनवाई दस बजे सुरू होती, उससे पहले ही साथ बजे सुबह सुबह आके उनोंने बुल्डोजर से मकानों को जमी दोज कर दिया, और सोला परिवारों के म बज गये हैं, और अभी ये लोग यहीं पे हैं, आइसके बाद इन लोगों का साफ कहना, जब तक इनको मकान के बदले मकान नहीं मिले कहीं नहीं जाएंगे, और इनके पस कोई दूसरा उपसन नहीं है, तो इसी अपने मलवे पे तिरपाल डाल के रहने को मजगूर है, सु आज की डेठती है हमारी और आज ये में जबाब आना दो, लेकिन उन्होंने मालूम पड़ गया, कि इनका ये समय उनका बंच चुका है, उन्होंने फिर ऐसा किया, उन्होंने ओडर लिले सुबह साथ वजेगा, कि लोग समीड़ मा कर रहे हैं, सुबह छे वजे, घर खाली आज तो आज वजेगा तो, लेहां तो सब बजूदी खतम कर दिया सरकार ने, हमने जिसको एमेले बनाया, अपने वोटों से, आज उसी ने हमारा घर बरबाद कर दिया, हमारा जो विधायक ता, उसी ने हम ऐसा चाल चल के ये हाल कर दिया, हम लोगों का, हमारे दादाजी सतर साल से यहां पर बस रहे थे, आज उनका सब चीज का कबाड़ा कर दिया, हमारे सतर साल से तो, हमारे सुसर पर चत्तर साल से, पंतारी साल मेरे को होगे साथी सुदा हुए, आज पर बहूं में, पांच बहूं में, दस बहूं में हमारी हो रह हमारी, हमारे माता पिता जी 1968 के गंदर पाक्सितान से आयते है। हम लोग Hindu समास से थे और थब से हम वहाँ यहां दिल्हिये कंदर आय थे हमारे माता पिता है तब से हमारे माता पिता ने नेश्चावन कंदर यह जमीन दी लए हं दान के अंदर को डैकमेरिस लाइ दिये तब से हमारे पिताजी यहां रेट दे, हम पांच भाई पैदा हुए, पांच भाईयों के पिताजी ने बीस भीज हमें जमीन दे दी, हम परिवार साथी सही यहां रहते हैं हम लोगों ने जितरा समान उठा, उठा बाकी रह भी गया, उसमें हमारा समान तूट चुका है, उन्होंने हमें मोका नहीं दिया, फिर हमारे मारे डेट लगी थी, कोड के अंदर डेट लगी थी हमारी, तो उसमें जब हमारी स्टेक डेट आई ना, ओडर आए, तो जब भी इनों ने रोका ही ने, तेरा, तेरा वद है, गुजर्चो के चावदुगा यही आया है, इस ही ने हमारे तुड़ाए है, इसको पता नहीं क्या दुश्मनी थी, अभी तो हम लोग फिलाल यहीं पे, स्टेके लिए लेके बैठे हैं, अभी यहीं पे बैठेंगे, जो भी ज इनका ही उमीद है सरकार से कि एक प्रजंट की वो हमारा घर तोड़ा है, तो हमें कुछ ना कुछ तो दे, जिससे हम कुछ अपना सर ढख सकें, आने वाले टैम में हम बिल्कुल निकत हो चुकिया, कुछ भी नहीं है हमारे पास, दस बजे का टैम था, इनोंने साथ बजे ब हमारे घर तोड़े तो हमारे घर तोड़े तो हमारे को घर दीजिए, मापब के साथ जीवन बिताया, पूरा परिवार एक साथ, पांच चाचा, उनकी वाइफे, बच्चे हम सब एक साथ पले बड़े हैं, कभी हम अलग नी रहे हैं, आज 17 साल में ऐसा टाइम है कि हम सब ल दस हजार पे महिने का रेंट बता रहे हैं, जब से पर्चे लगे थे घर तूटने के लिए तब से उन्हों नों रेंट भी बड़ा दिया, गली महलों वालों ने कि क्योंकि मजबूरी में ये लेंगे, इस वजा से हम बहुत चीज से महताज हो रहे हैं, हर चीज से, खाने क कोनी जुड़ राम से, बोट दे थे हाथ जोड़ जोड़ के ऐसे, हमारे को कुछ नी मिला, पर हमारा तोड़ दिये तो हमारे को मकान दे दो, चालिस साल मेरी साथ दिको हो गए, यहीं पे रह रहे हूं, तीन बेटे हैं मेरे, तीन बहुए हैं, और यहीं पे रह रहे हैं, उपर नीचे तीनों बेटे सटल हैं, अब तूट गए हैं तो अब कहां जाएंगे? हमारी जंग यही है कोट के पास कि हमें ठीक है, आपकी जमीन है, आप ले रहे हों उससे पहले हमें कहीं बैठने का सारा दो, हमें बैठने की हमें कोई चोटा मूटा घर दिया जाए हैं, घर के बदले में भर दे दूऊ हम अपने आप छोड़ देंगे, हम ज़रह भी आपको किन नहीं करेंगे लेकिन उन्हों ने जो विधायक है ओम निते हुआ हुआ। यह लोगों को कि करना छाहिए भाकी सारा तो थे पहले दो बताए था के थेएसज़ नहीं करेंगे अबंड दूड़ेंगेगाद अब तोड़ने का टेम आया, अब सुबए छे बजे लाके बल्टोजर, साथ बजे तोड़ना चालू कर दिया, हम तो घरों में सोई के सोई रहेंगे, कितना निकाल लेंगे मेहनत मजदूरी करके एक एक पैसा जोड़के और रक्षा शैकर रक्षे चला चला के मुहनत मजदूरी करके हमने मकान बनाया है और वो आके इसने केना वधायक ने तुड़वा दिया हूं परकास वधायक ने तुड़वा दिया है मकान हमारा पुलीस हमें धक्के बाहर निकार दे, लेडिस पुलीस धक्के मारी, जादा बोलोगे, 144 धारा लग जाएगे, अगर जादा जबरजस्ती करके घुसोगे बाद, घर के अंदर, सोला परिवार थे हुँ, साथ लोगों का नोटीस हैं, अभी स्टे मिलने की वज़ा से बीच में रोक दिया गया है काम, एक जुलाई की डेट दी गई है, एक जुलाई को देखो क्या होता है, हमारा हक चाहिए, हमें तो घर में घर चाहिए, अगर सरकार देना चाहिए, तो हम तो जोड़ी आड़के और ये मांग रहे कि हमारे को घर चाहिए, हमारे बसका नहीं है, हमने भूद एक-एक इंट लगा के अपना घर बनाया, अब हमारे तीन तीन बच्चों की छट चलीगी, कहां से हमारे बच्चे कहां बनायेंगे, ताजा कमाते, ताजा खाते, कोई हमारे बच्चों की सरकारी नोकरी नहीं है, कहीं जगानी है, हम तो यहीं तंबू गाड़ेंगे, यहीं बैठेंगे, चाहे कोई मार दे, चाहे खतम कर दे, यहीं पकाएंगे, यहीं खाएंगे हमारी उकात नहीं है कराइप जाने के